allahabad high court भर्ती के लिए answer key और आपकी ओएमआर स्कैन करके अपलोड कर दी गई है और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप उसे कैसे देख पाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा या फिर आप विजिट कर सकते हैं सरकारी रिजल्ट एच डी डॉट कॉम पर और यहाँ पे answer key वाले में पहले नंबर पे आपको मिलेगा, इस तरह का पेज होगा। तो यहाँ पे आपको नीचे जाना होगा और जिसका भी आप answer key देखना चाहते हैं उसके लिए सीधे आपको क्लिक करना होगा, जैसे कि ग्रुप सी, ग्रुप डी, स्टेनो या फिर ड्राइवर। अगर हम ग्रुप सी के लिए क्लिक करें तो इस तरह का पेज आएगा और यहाँ पे आपको लॉगिन करने के दो विकल्प हैं, एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड का प्रयोग करके। ये वही पासवर्ड है जब आपने फार्म भरते समय इसको बनाया था। बाय the way, अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो आपको यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का भी विकल्प मिलेगा और फॉरगेट पासवर्ड करने पर आपको ये तीन ऑप्शन मिलते हैं। तो इन तीनों ऑप्शनों में से कोई भी प्रयोग करके आप अपने पासवर्ड को ले सकते हैं। या फिर अगर आपके पास केवल एप्लीकेशन नंबर है तब यहाँ पे आप सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ का प्रयोग करके अपना फार्म ओपन कर लेंगे। लेकिन अगर आप एप्लीकेशन नंबर भी नहीं जानते हैं तब आपको फॉरगेट एप्लीकेशन नंबर पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे कैंडिडेट का नाम, पिता का नाम, माता का नाम, डेट ऑफ बर्थ और ये कैप्चा कोड यहाँ दे करके आप अपना एप्लीकेशन नंबर भी पा सकते हैं। तो इस तरह आपको एप्लीकेशन नंबर मिल ही जाएगा। तो मान लीजिए आपको एप्लीकेशन नंबर मिल गया है तो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर देना है, डेट ऑफ बर्थ और ये कैप्चा कोड यहाँ दे करके लॉगिन करना है। तो लॉगिन होने के बाद आपको कुछ इस तरह का पेज दिखेगा। यहाँ से आप जा करके अपनी answer key को देख सकते हैं और चैलेंज भी कर सकते हैं। जैसे अगर आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का पेज मिलेगा। यहाँ पे देखिए बताया गया है कि आपने कौन सा उत्तर ट्रिक किया है। लेकिन अगर आप ये देखना चाहते हैं कि आपका ओ एम आर कैसे आपने कौन कौन सा क्वेश्चन ट्रिक किया था तो उसके लिए आपको यहाँ क्लिक करना होगा। आपका ओ एम आर यहाँ दिखेगा। तो इस तरह बड़े ही आसानी से इसे चेक कर पाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें या फिर विजिट करें सरकारी रिजल्ट एच डी डॉट कॉम।